How to Read a Book by Mortimer J. Adler and Charles Van Doren किताबों से ज्यादा information हासल करने के लिए आपको actively पढ़ना होगा और पढ़ने के कुछ नियम भी जानने होंगे क्या स्कूल में आपको assignment text पढ़ने में मुश्किल आती थी? हाला कि हम अपनी खुशी के लिए पढ़ना पसंद करते हैं लेकिन जब किसी ऐसी किताब या article पर काम करने की बात आती है जिसमें interest नहीं आता तो अपने आपको engage रखने के लिए बहुत मेहनत करनी पढ़ती है boring से boring किताब को जल्दी और efficiently पढ़ने के तरीके मौजूद है 1940 की how to read a book आपको किताब से ज्यादा से ज्यादा हासिल करने में मदद करती है चाहे आपको English class के लिए जल्दबाजी में कोई novel खत्म करनी हो या फिर काम के लिए marketing text इस summary में आप जानेंगे कि क्यों आप passive reader नहीं हो सकते table of contents आपका दोस्त क्यों है और क्यों bright से bright लोगों को dictionary की जरूरत पढ़ सकती है तो चलिए शुरू करते हैं क्या एक अच्छी novel में खो जाने में आपको जरा सा भी वक्त लगता है जब हम अपनी खुशी के लिए पढ़ रहे होते हैं तो हमें हमारा नजर्या बदलने की जरूरत नहीं पढ़ती हाला कि ऐसे बहुत सारे मौके होते हैं जब हम अपने entertainment के लिए नहीं बलकि काम के लिए पढ़ रहे होते हैं और जल्दी जल्दी हमें information कलेक्ट करने की जरूरत होती है इससे पहले कि हम ऐसा करने के tips और tricks के बारे में जाने ये जान लेते हैं कि effective reader होने का क्या मतलब है पहले basics पर ध्यान दीजे पहले चीज़ जो आपको जाननी चाहिए वो ये है कि पढ़ना active task है ना की passive आप इसे ball game की तरह समझ सकते हैं जहां एक तरफ के लोग ball fake ते हैं और दूसरी तरफ के लोग इसे catch करने की कोशिश करते हैं मतलब catcher यानी reader को ये समझने की कोशिश करनी होगी कि author जो ball fake ता है क्या कहने की कोशिश कर रहा है इसका मतलब है आप lazy रहकर ये उम्मीद नहीं कर सकते कि सारे information आपकी तरफ खुद चलती चली आएगी आप किताब से जो चाहते हैं उसे हासल करने के लिए मेहनत करनी होगी जैसे आप किसी और काम में करते हैं अगर आप एक highly professional reader बनना चाहते हैं तो आपको इसके लिए जरूरी skill सीखनी होगी मिसाल के तोर पर ball वाले game में अगर आप game के rules जानते हैं और practice करते हैं तो आप एक अच्छे catcher बन सकते हैं तो एक अच्छा reader बनने के लिए आपको क्या करना चाहिए superficial से involved और analytical तक पढ़ने के अलग-अलग level को master कीजे आगे आप ऐसा करने के लिए कुछ guidelines के बारे में जानेंगे elementary reading किसी भी book को analyze करनी से पहले आपको इसकी grammar और vocabulary समझनी होगी याद है school में आपको बिना मतलब समझे sentence पढ़ना पढ़ता था जैसे कि that cat sat on the mat वो elementary reading की तरफ आपका पहला कदम था elementary reading वो चीज़ है जिसमें reader को text में मौझूद words और sentences को समझना होता है यहाँ पर reader अपने आप से सवाल करता है यह sentence क्या कहता है मिसाल के तोर पर जब बच्चा पहली बार पढ़ना सीखता है तो वो page पर मौझूद sound और symbols को word और sentence से connect करके text को समझने की कोशिश करता है जब वो ऐसा कर लेता है तो sentence में मौझूद basic content समझ लेता है सबसे पहले वो letters C, A और T को cat की तरफ sound करता हुआ समझते हैं जो की दूसरे word से connect करके the cat sat on the mat sentence बनाता है और finally page पर एक billy mat पर बैठी दिखाई जाएगी ये सारी चीज़ें obvious लग रही हैं है ना? लेकिन text को समझने का तरीका इस skill सीखने पर depend करता है अगर आप ये नहीं समझ पाएंगे कि words और sentence क्या communicate कर रहे हैं तो आप किताब की ऊपरी content से आगे नहीं पहुँच पाएंगे यहां तक की इसका basic मतलब भी नहीं समझ सकेंगे मिसाल के तोर पर imagine कीजे कि आप cat word जाने बिना उस पर कोई किताब पढ़ रहे हैं ये बिल्कुल बे मतलब होगा अगली बार जब आपको कोई text analyze करना हो तो ensure कीजे कि आप उसकी शुरुआत को समझते हैं Inspectional Reading किसी भी किताब को analyze करने से पहले आपको इसे उपरी तोर पर पढ़ना होगा कि ये deep analyze करने लाइक है या नहीं क्या आप कभी कोई किताब घर ले आए हैं जिसके बारे में लगा है कि ये वैसी नहीं है जैसी सोचा था ऐसा नहीं हुआ होता अगर आपने पहले Inspectional Reading की होती Inspectional Reading एक ऐसी टेकनीक है जो इस किताब में क्या है और ये किस तरह की किताब है का जवाब देती है ये टेकनीक थोड़े से वक्त में किताब की बेसिक समझने में मदद करती है लेकिन आपको किसी भी किताब का Inspection करने की क्या जरूरत है जब तक आप किताब को डीटेल में नहीं पढ़ेंगे नहीं जान पाएंगे कि ये आपके काम की है या नहीं किसी भी किताब को खरीदने या उधार लेने से पहले Inspection Reading की मदद से आप ये डिसाइड कर सकते हैं कि ये किताब आगे पढ़नी है या नहीं किसी भी किताब को इंस्पेक्ट करने के लिए आपको कुछ पर्टिकलर हिस्सों पर ध्यान देना होगा मतलब किताब की skim reading करना किताब की systematic skim reading के लिए सबसे पहले title page, table of contents और editor blurb पढ़िए इसके बाद वो chapters और paragraph पढ़िए जो आपके काम का हो सकता है इन सब को follow करने से ये जानना आसान हो जाता है कि book आपके काम की है या नहीं अगर नहीं तो आप इसे मत लीजे एक बार जब आप ये decide कर लें कि किताब आपके काम की है तो आप उसे detail में पढ़ सकते हैं लेकिन superficially जब आप पहली बार पढ़ रहे हों तो बारी क्यों और उन चीज़ों को ignore करें जो समझ नहीं आती इस तरीके से आप बार बार word की meaning के लिए dictionary खोल कर पढ़ने का मज़ा नहीं खराब करेंगे मिसाल के तोर पर बहुत सारे high school के बच्चे शेक्स्पियर को पढ़ना पसंद नहीं करते क्योंकि बार बार उने words की meaning के लिए footnote देखना पड़ता है पहले से जानना की text quiz बारे में हैं दूसरी बार पढ़ते वक्त tricky apart समझने में मददगार साबित होगा analytical reading जब आप किताब को analyze करना शुरू करें तो सबसे पहले आपको इसकी main theme और author का मकसद समझना होगा एक बार जब आप किताब को समझ लें उसके बाद analysis शुरू करें analytical reading content चबाने और digest करने जैसा है इस process का पहला step ये जानना है कि आप कैसे किताब पढ़ रहे हैं और इसकी theme एक दूसरे से कैसे connect होती है किस तरीके से theme develop होती है ये किताब के topic पर depend करता है इसलिए किताब को classify करना जरूरी है अगर आपको पहले से मालूम है कि किताब theoretical है तो इसका मतलब है argumentation, how to book के compare में थोड़ा abstract होगा मिसाल के तोर पर math पर लिखी गई किताब में self help किताब जैसी life advice नहीं होगी किताब का main मकसद दिमाग में रखना इसके complex part को समझने में आपकी मदद करेगा किसी भी किताब को classify करने का सबसे fast तरीका इसकी superficial properties पर ध्यान देना है जैसे कि किस तरह की languages में इस्तमाल की गई है और title क्या कहता है मिसाल के तोर पर practical book में should और ought to जैसे model इस्तमाल होते हैं इसी तरीके से तो अगला number text पर focus करने का है यहाँ पर आपको plot समझना होगा और यह ध्यान देना होगा कि अलग-अलग theme पूरी किताब या theme से कैसे connect कर रही है इसके तहत कुछ sentences में पूरी कहानी को summarize करना themes और sub plot को पहचानना होता है मिसाल के तोर पर Odyssey की story line Greek hero का उसके homeland वापस आना है और इसके outline की तहत कहानी के main events आएंगे जैसे की पहला Odysseus का कैलिप्सो के island से चले जाना दूसरा उसके बेटे का उसे ढूनने के लिए जाना वगेरा वगेरा इस तरह का book analysis x-ray लेने जैसा है आपको इसकी bones यानि plot देखकर इसके nature का पता लगाना होता है इसके बाद आप इसके ghost यानि structure और subplot की तरफ जा सकते है author को समझे author idea बेचने वाला होता है ये देखने के लिए कि वो हमें quality content पेश कर रहा है या नहीं हमें किताब की vocabulary और argumentation पर ध्यान देना होगा और ऐसा करने के लिए हमें इसके concept, terms को पहचानना होगा इसके लिए सबसे पहले keywords को identify करते हुए उनके मतलब समझाईए textbook में keywords का पता लगाना आसान होता है क्योंकि वो अकसर bold में लिखे होते हैं keywords और इसके मतलब को समझने के लिए आपको अपने आसपास के words पर ध्यान देना होगा जब ये words context के साथ पढ़े जाएंगे तो आप इनके मतलब आसानी से समझ लेंगे जब terms वाला काम खत्म हो जाए तो आप author का message समझना शुरू कीजे जिसका मतलब text preposition ढूंडना और इसके structure को समझना है आप preposition को किसी सवाल के जवाब opinion या knowledge declaration के तोर पर recognize कर सकते हैं ये सब text के key sentences में मिलेंगे और इसमें notable meaning होगा preposition किसी भी argument का main message बताता है हाला कि preposition identify करने का कोई लिखा हुआ rule नहीं है ये पूरी तरीके से reader पर depend करता है कि वह structure और key points को किस तरीके से समझता है ये चेक करने के लिए कि author जो कहना चाह रहा है वो आपकी समझ में आया या नहीं आप इन keywords को अपने शब्दों में दोहरा सकते हैं जब आप ये काम पूरा कर लें तो आपको पता लगाना है कि ये एक दूसरे से कैसे connected है मिसाल के तोर पर क्या पहले preposition से दूसरा preposition logically follow up किया गया है क्या author ने पहले argument पेश किया और फिर example दिया या इसके उल्टा इन steps को follow करके आप अच्छे से समझ सकेंगे कि क्या और कैसे कहा जा रहा है जब आप कोई किताब analyze करें तो इसकी खासियत और logic को भी evaluate कीजिए एक बार आप author के idea को समझ लेते हैं तो content को judge कर सकते हैं किसी भी book analysis के evolution का ये आखरी step है किताब की significance को evaluate करने का मतलब है अपने आप से क्या ये सही है इसका क्या जैसे सवाल करना इन सवालों का जवाब पाने के लिए आपको सही और balanced तरीके से किताब को criticize करना होगा मतलब जब आप किताब को critical नजर से देखेंगे तभी इन सवालों के जवाब मिल पाएंगे मिसाल के तोर पर अगर आप बहुत emotional हो जाते हैं या फिर author क्या कहना चाह रहा है ये आपके समझ में नहीं आया तो आप किताब को criticize नहीं कर पाएंगे अगर आप ये नतीजा निकालते हैं कि argument compelling है तो इसका मतलब है आप author की बातों से पूरी तरह agree कर रहे हैं हाला कि आपको principle पर disagree करने की कोई जरूरत नहीं है अगर आपके पास author से disagree करने की कोई solid वजह है तो आप ऐसा कर सकते हैं इन में से criticism ये हो सकता है कि author को topic की जानकारी नहीं है या फिर उन्हें गलत जानकारी है Darwin को ही ले लीजे Genetic और Mechanism of Inheritance को लेकर writer की नजर अंदाजगी को criticize करना सही होगा जो की उनकी किताब लिखने के बार discover किया गया था दूसरा criticism argumentation को illogical ठहराना हो सकता है मिसाल के तोर पर कहीं पर author एक बात कहता है और बाद में उसी के खिलाफ कोई point देता है ऐसा Thomas Hobbs के famous philosophical track Element of Law में देखा गया है जिसमें शुरुवात में कहा गया है कि matter की body में महक taste जैसी कोई भी खास्यत नहीं होती बाद में Hobbs ने कहा कि इंसानों के अंदर ऐसी खास्यत होती है और वो matter के बने होते हैं ये author के शुरुवाती argument के एकदम उलट है दूसरी कम्या अधूरे arguments या फिर text के शुरुवात में आई problem को solve करने की नाकामी हो सकती है syntropical reading आप अपनी reading expertise का इस्तमाल एक ही वक्त में एक ही topic पर कई किताबें पढ़ने में कर सकते हैं जब आपको class के लिए essay लिखने की जरूरत होती है तो आप इसे एक किताब पर base नहीं रखेंगे आप अपना content कई sources से collect करेंगे top level technique syntropical reading इसी बारे में है syntropical reading के तहट एक ही topic पर दो या उससे ज्यादा किताबें एक ही वक्त पर पढ़ी जा सकती है जब आप इस तरीके से पढ़ रहे हो तो आपको लिखे जाने वाले topic के बारे में मालूम होना चाहिए और सिर्फ अपने काम का ही passage सेलेक्ट कीजे तो ऐसा करने का best तरीका क्या है syntropical reading inspection reading और analytical reading के जरिए अचीव की जा सकती है इसका मतलब है अपने essay के लिए book के title cover और अलग-अलग किताब के indices को देखकर appropriate book चुनी जा सकती है टेक्स्ट को inspect करने के बाद analysis का number आता है essay के लिए आपको समझने की जरूरत है कि अलग-अलग authors किसी एक topic के बारे में क्या कहते हैं और ये literature में कैसे develop किया गया है present idea की deep knowledge के लिए analytical approach की जरूरत है syntopical और individual inspection और analytical reading की टेखनीक के बीच main फर्क ये है कि syntopical reading में topic आपके essay का होता है जबकि बागी में topic किसी खास book का होता है याद रखे आप उस topic पर किसी सवाल का जवाब या opinion तयार करने की कोशिश कर रहे हैं जिस पर पहले से ही कई नजरिये मौजूद है इसलिए analysis reading के उलट पूरी तस्वीर पेश करना बेवजा है अपने काम यानि essay भर का पढ़ना काफी होगा अभी तक हमने किसी भी नए text के लिए effective guideline के बारे में जाना लेकिन हर genre और हर किताब अपने आप में नई दुनिया होते हैं इसलिए आँख बंद करके कोई rule follow करना ठीक नहीं होगा आपको rules apply करते वक्त common sense का इस्तमाल करना चाहिए ध्यान रखिए कि हर genre अपने अंदर अलग structure और motivation रखता है मिसाल के तोर पर so what ये सवाल novel और ethics पर लिखी गई किताबों पर अलग अलग तरह से apply होगा असल में novel में what book को लेकर आपके experience और impression के context में इस्तमाल होता है हर reader के लिए कोई universal moral नहीं हो सकता हर genre में structure भी अलग होगा मिसाल के तोर पर philosophy, arguments और facts के लिए clear sequence का अंदाजा लगा सकते हैं वहीं दूसरी तरफ history में historical facts का analysis होता है अलग genre के लिए अलग rule accept करने के अलावा कभी कभी किताब को समझने के लिए सिर्फ पढ़ना काफी नहीं होता ऐसे मामलों में आपको दूसरी किताबों और अपने experiences का सहारा लेना होगा मिसाल के तोर पर जिस order में किसी author की किताबे लिखी हुई है उस पर ध्यान देना helpful हो सकता है क्योंकि हो सकता है आपके द्वारा पढ़ी जा रही किताब में पिछली किताबों के ideas को develop किया गया हो मतलब आप मौजुदा किताब तभी समझ पाएंगे अगर आप इसके background के बारे में जानते हो American Constitution को ले लीजे ये 18 सेंचुरी में develop किये गए ideas पर based है इसलिए pursuit of happiness जैसे genre को appreciate करने के लिए आपको Motusk और Russo जैसे philosophers के काम से वाकिफ होना होगा कुल मिलाकर किसी भी text को पढ़ने और समझने के लिए खास तोर पर जिसका मकसद study हो कुछ simple techniques का इस्तमाल करना होगा जिसमें passive reading की जगः active reading involved होती है क्या करें? ज्यादा सवाल कीजे author के ideas को for granted लेने के बजाए सवाल कीजे क्या उनके arguments में कोई कमी है? क्या उनके ideas logical है? active reading के जरीए आप किसी भी text से ज्यादा knowledge हासल कर सकते हैं और आप अपने काम को बहतर तरीके से analyze और evaluate कर सकेंगे क्या उनके उनके जरीए आप जरीए आपकेश्ट कर सकते हैं झाल कर सकते हैं